ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
कि आपको पता ही नहीं लगेगा, बिना वारंट के ही अंदर चले जाएंगे, बच्चों को उठा सकते हैं, हमारे लड़कों को उठा सकते हैं। तो अपने आप में ये दर्शा रहा कि कितना जल्दी में है सरकार, क्या कुछ करना चाहती है सरकार। औरत जो है हर तरीके से इस कानून के तहत पिसेगी।
ChalChitra Abhiyaan में आपका स्वागत है। अभी कुछ ही दिन पहले उत्तर प्रदेश की अजय सिंह बिष्ट की भाजपा सरकार ने उत्तर प्रदेश स्पेशल सिक्योरिटी फोर्स का गठन किया, यानी UPSSF। UPSSF को कई सारी ऐसी ताकतें मिलती हैं, उनको कई सारे ऐसे प्रावधान मिलते हैं जो आम पुलिस के पास नहीं है। क्या ये इस कानून के बारे में और जानने के लिए आज हमारे साथ अस्तित्व सामाजिक संगठन की सचिव रेहाना अदीब जी हैं। रेहाना जी बहुत सालों से पश्चिम उत्तर प्रदेश में महिलाओं के सवालों को लेकर, मानवाधिकार के सवालों को लेकर संघर्ष करती आई हैं। रेहाना जी, बहुत बहुत आपका स्वागत ChalChitra Abhiyaan में। रेहाना जी, सबसे पहले UPSSF, ये जो कानून नया आया है, इसके बारे में बहुत चर्चा हो रही है। विवादित कानून लागू होने से पहले ही बन चुका है। कई सारे मानवाधिकार संगठन जो हैं, मानवाधिकार कार्यकर्ता जो हैं, वो उनका कहीं ना कहीं एक डर है कि इसका कहीं ना कहीं दुरुपयोग हो सकता है। आप इसके बारे में, इसकी कौन से मुख्य बिंदु हैं इस कानून की, पहले थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बताइए और इन मुख्य बिंदुओं के कारण कैसे इसका दुरुपयोग हो सकता है।
इस तरह के कानून लाना जो ख़ास तौर पे जी ये अभी जो ये UPSSF बना है, विशेष सुरक्षा बल, और इतनी आनन फानन के जैसे जल्दी जल्दी में कि आप जो है उसको बाईस अगस्त को विधानमंडल में ला रहे हो दो बीस बीस में, और फिर उसको जो है छः सितंबर को लागू कर रहे हैं बीस बीस में। तो अपने आप में ये दर्शा रहा कि कितना जल्दी में है सरकार, क्या कुछ करना चाहती है सरकार, और कितना इस तरीके की जो है शिकंजे कस रही है सरकार कि आदमी सांस ना ले। और मैं ख़ास तौर पर कहने में कोई मुझे गुरेज नहीं है कि मुसलमान लोग सांस ना ले, महिलाएं सांस ना लें। अगर आप देखें तो कश्मीर में इसको लाए थे, वहाँ कश्मीर में क्या हुआ, आसाम में क्या, नॉर्थ ईस्ट में क्या दिक्कतें आई जब महिलाओं के साथ ये सब प्रैक्टिस हुई। अब वही कानून ला के हमारे साथ होने जा रहा है।
रेहाना जी, थोड़ा सा इसकी जो मैं पूछ रहा था आपकी कौन सी मुख्य बिंदु बिंदु हैं इस कानून के जो कहीं ना कहीं आपको ज़्यादा ख़तरनाक लग रहे हैं?
एक तो ये है कि आप बिना वारंट के घर में आ जाएंगे,
बिना वारंट मतलब सर्च की जाए,
हाँ, बिना सर्च के आप घर में घुस जाएंगे फोर्स लेके। आपको मजिस्ट्रेट की भी आवश्यकता नहीं है कि मजिस्ट्रेट का ही कोई वो हो, तो आपको मतलब आप आप अरेस्ट कर सकते हैं।
arrest भी कर सकते हैं बिना।
आप ये भी नहीं बताएंगे कि आप क्यों हमारे घर पे आए हैं, हाँ, हम कारण भी नहीं पूछ सकते हैं। कभी भी रात और दिन कभी भी आके आप हमको दबा सकते हैं।
और पहले तो हम लोग ये भी सोचते थे कि अगर कोई हमारी तलाशी लेगा तो हम पहले पूछेंगे, हम आपकी तलाशी लेंगे कि आपके पास तो नहीं कुछ है, कभी आप हमारे घर में रख दें, हम इसमें कुछ, हमें इसमें मौका ही नहीं मिलेगा। वो एक ऐसी दबिश होगी हमारे ऊपर कि हम कुछ सोच ही नहीं पाएंगे कि ये क्या हो गया। और हमारे बच्चों को उठा सकते हैं, हमारे लड़कों को उठा सकते हैं, हाँ, हमें ख़ुद को उठा सकते हैं। तो ये जो कानून आया है ये इन सबसे भी ऊपर है कि आपको पता ही नहीं लगेगा, बिना वारंट के ही अंदर चले जाएंगे आप, बिना मजिस्ट्रेट मजिस्ट्रेट की किसी इंक्वायरी के आप अंदर चले जाएंगे, आपका थाने में कोई केस है या नहीं है तब भी आप अंदर चले जाएंगे।
रेहाना जी, जो आप बोल रहे हैं कि भाई कहीं ना कहीं इसकी एक और जो बिंदु है वो ये है कि UPSSF के ख़िलाफ़, उनके किसी भी आ, काम के ख़िलाफ़ आप कोर्ट नहीं जा सकते हैं जब तक राज्य सरकार की सहमति ना हो। इसमें क्या आप दुरुपयोग किस तरह से आपको लगता है हो सकता है, ख़ास करके महिलाओं के साथ या किसी के साथ भी?
हाँ, इसमें अब ये देखने की बात है कि जब आप महिला हैं और आपके लिए ये कानून का उन्होंने इस्तेमाल कर लिया, आप मेरे घर में आ गए और दबिश दे दी और मुझे उठा के रात को ले गए, आप मुझे कहाँ ले जा रहे हैं, आप मुझे कहाँ रखेंगे, मेरे साथ अगर छेड़खानी हो गई, रेप हो गया, कोई घटना घट गई, आ, क्योंकि महिला महिला हूँ तो मुझे असुरक्षा महसूस होगी। भाई जो मामला है, जिस केस में आप मुझे बंद कर रहे हैं वो तो अलग चीज़ है कि आप किस में ले जा रहे हैं, लेकिन वो जो इस बीच में जो मेरे साथ घटना घट रही है उसकी सुरक्षा मुझे कौन देगा? क्योंकि मैं महिला हूँ, औरत होने के नाते मुझे ये अधिकार मिलना चाहिए और ये मेरी हिफाजत होनी चाहिए। इसमें हिफाजत का तो कोई,
क्योंकि अगर बदसलूकी वो करे महिला के साथ तो वो कोर्ट जा नहीं सकती है यूपी,
नहीं जा सकती है, इस कानून के तहत जा नहीं सकती, वो अपनी आवाज़ नहीं लगा सकती, गुहार नहीं लगा सकती। यानी कि इसमें मेरा शोषण, उत्पीड़न और मेरे साथ कोई भी किसी भी तरह का कोई अपराध हो जाएगा, होने की गुंजाइश ज़्यादा बनती है और हो सकता है कुछ भी मेरे साथ हो सकता है और मैं आवाज़ नहीं उठा सकती। सबसे बड़ी बात यह है। तो ये कानून हमें सीधा सीधा औरतों को बहुत नुकसान पहुंचा रहा है और ये बात समझ में नहीं, पता नहीं सर जब ये कानून बनाने जा रहे थे महिलाओं के बारे में कुछ सोचा या नहीं सोचा, मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि कुछ सोचा होगा, क्योंकि पुलिस जो है पहले ही दमनकारी है और औरत का जो मामला है, जो पूरी रात वो उसके साथ रात को ले जाएंगे, उठा के रखेंगे कहीं भी, इस बीच में फोर्स के लोग मेरे साथ क्या कर रहे हैं उसका सरकार को क्या पता है।
और उनके ऊपर वो डर या दबाव भी नहीं है कि भाई अगर कुछ गलत किया तो कोर्ट जा सकती है महिला उनके खिलाफ।
नहीं, उन, उन तो उनको तो उनको तो ये आज़ादी दे रहा है ना ये कानून, तो इसलिए तो मेरा इस्तेमाल करेंगे ही ना।
इस तरह के कानून, मतलब ये लगभग कहीं ना कहीं अफ्सपा से मिलता जुलता कानून है जो जिस जिन एरियाज़ को डिस्टर्ब्ड एरियाज़ घोषित किया गया था, चाहे वो कश्मीर है, चाहे वो किसी ज़माने में पंजाब या असम या उत्तर पूर्वी भारत के कई सारे राज्यों में इन इस तरह के कानूनों को लागू किया गया था। और उसमें जैसे आप कह रहे हैं कि ये देखा गया था कि महिलाओं के साथ बहुत, बल्कि त्रिपुरा, मणिपुर में तो हमने बहुत बड़े इसके ख़िलाफ़ विरोध प्रदर्शन मनोरमा जी भी देखे।
जी जी, मनोरमा जी ने किया।
जी। तो इसके बारे में आपको कितना ख़तरा है कि ऑलरेडी उत्तर प्रदेश पुलिस के पिछले कुछ सालों में क्या आपके हिसाब से रवैया रहा है महिलाओं के प्रति या फिर अल्पसंख्यकों के प्रति, और इस UPSSF आने के बाद आपको क्या डर है कि ये किस हद तक और बढ़ सकता है?
आपने देखा कि दंगे हुए, उस दौरान महिलाओं के साथ क्या क्या नहीं हुआ। ये इस जिस ज़िले में मैं काम कर रही हूँ उस ज़िले के सात आठ केस हैं जो धीरे धीरे एक तरह से कोर्ट में जाने के बाद भी उनको ख़त्म कर दिया है, डरा के, धमका के, केस वापस लेके। क्या उस समय भी महिलाओं के साथ बलात्कार हुए, छेड़खानी हुई, उत्पीड़न हुए। फिर सीएए और एनआरसी को लेकर जो तमाम पुलिस ने घुस के घर में दमन किए, उसमें महिलाओं का मुंह दबाया, छाती दबाई, हाथ पैर खींचे, घटनाएं हुई, वो सब संज्ञान में है। तो अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर पहले से ही ऐसा मतलब कुछ हो चुका है, तो ये जो ताकत फोर्स को मिलेगी अब, तो अब क्या होगा ये आप अंदाज़ा खुद लगा सकते हैं कि अब क्या होने जा रहा है। महिलाओं की स्थिति अल्पसंख्यकों में, ख़ास तौर पर मुसलमान महिलाओं की तलाशी के नाम पे घुस के घर में पीएससी जब उनके घर तलाशती है, उनका सामान तोड़ती है, उन औरतों को नोचती है, खसोटती है, वो औरतें चिल्लाती भी हैं कि हमारे साथ ऐसा हुआ, तो कोई, क्योंकि वो मुसलमान औरत है वैसे ही कोई नहीं सुनता है।
सरकार का या सरकारी तंत्र का इस तरह का दमन होता है, चाहे वो पुलिस हो या अब ये जो UPSSF आ रही है, आपका बहुत यहाँ पर एक संघर्ष रहा है कि महिलाएं सार्वजनिक जीवन में भी हिस्सा उनका, सार्वजनिक दुनिया, सार्वजनिक जीवन में भी उनका एक हिस्सा हो, पढ़ने के लिए महिलाएं बाहर आएँ, नौकरी पेशा हो महिलाएं, आपका एक बहुत बड़ा संघर्ष रहा है।
हाँ,
जब इस तरह का दमन होता है, खास करके जो महिलाएं दलित परिवारों से हों या मुस्लिम परिवारों से हों, किस तरह का आप आ, उन पर प्रभाव देखते हैं, या सिर्फ इन्हीं समाजों से नहीं बट हर जगह महिलाओं से किस तरह का प्रभाव आपको लगता है आ, होगा?
देखिए, महिलाएं, महिलाओं का जो संघर्ष है, मैं यहाँ से शुरू करना चाहूँगी। महिलाओं का जो संघर्ष है जो एक स्लो रफ्तार में ही सही लेकिन चल रहा था। महिलाएं पढ़ने के लिए आवाज़ उठा रही थी, महिलाएं अपने अधिकारों के लिए आवाज़ उठा रही थी। जो हमारी लड़कियां हैं, किशोरियाँ, वो अपने आ, अपने जो उनका अगर देखा जाए, मैं कहूँगी वो दस कदम थोड़ा आगे आई थी शिक्षा को लेके, स्वास्थ्य को लेके, अपने शारीरिक बदलाव पे, अपने माहवारी पे, इन पे सब को थोड़ा कुछ सवाल उठाने लगी थी, बोलने लगी थी। लेकिन मुझे नहीं लगता कि अब कुछ ऐसा होने वाला है, क्योंकि एक तो हम अभी इस महामारी के दौर से गुजर रहे हैं, ये कोविड नाइन्टीन की वजह से शिक्षा छूट गई है, बाल विवाह होने की ज़्यादा संभावनाएं बढ़ गई हैं। लड़कियों को तो ऐसे माना जा रहा है कि इस काम को भी निपटाओ भाई, अब कोविड नाइन्टीन में क्या करेंगे, शादियाँ ही कर दो, लड़कियाँ जब स्कूल नहीं जा रही हैं। इस तरह की जो मानसिकता एक समाज की खड़ी हो रही है, और उधर से ये UPSSF जो एक फोर्स आ रहा है, क्या आप उम्मीद करते हैं इस फोर्स की डर की वजह से भी लड़कियों के निकाह बहुत जल्दी होंगे, शादियां होंगी? अरे कोई हमारे घर में दबिश दे देगा, हमारी अनमेरिड लड़कियों को उठा ले जाएगा, इनकी शादियां कर दो। बाल विवाह भी बढ़ेंगे, इसकी दहशत में स्कूल कॉलेज भी खाली होंगे। आप देख लेना लोग कितना इससे डरेंगे। और ये कानून जो है महिलाओं को बहुत पीछे ले जाएगा।
आपने कहा कि मतलब जैसे बाल विवाहें बढ़ेंगे या इस तरह की चीज़ें बढ़ेंगी, क्या है ये कि मतलब जो एक पितृसत्तात्मक सोच के तहत जो लड़कियों के साथ इज्जत वाले सवाल जोड़े जाते हैं, क्या इसलिए आपको लगता है?
नहीं, अब आप ये देखिए इसमें इस, ये तो जग जाहिर है कि औरत को आज भी समाज जो है घर की इज्जत से जोड़ता है, अपने को नहीं जोड़ता वो। अगर उसका किसी से झगड़ा भी है और दूस, दूसरे वाला जो ये सोचेगा कि इसको तो बाद में करूँगा, अगर इसकी औरत से मैं छेड़खानी कर दूँ, रेप कर दूँ तो मेरा बदला उतर जाएगा। यानी कि औरत ही घर की इज्जत मानी गई है। और यहाँ तो पश्चिम यूपी में तो इस इज्जत के नाम पे जो लड़कियों के साथ होता है, औरतों के साथ होता है, वो सबको पता है कि यहाँ तक कि जो ऑनर किलिंग है ये सब चीज़ इसी से जुड़ी हुई है। तो आप क्या, आप नहीं लगता कि ये इस तरीके की चीज़ें इस चीज़ों को और बढ़ावा देंगी, ये और आगे बढ़ेगा? और दूसरी बात है, जब पति जेल चले जाएंगे, पति जो कमा के खिलाने वाले हैं वही जेल चले जाएंगे, तो उनका पालन पोषण, उनका भरण पोषण कौन करेगा? औरत और भी ज़्यादा ख़तरे में आ जाएगी। वो वो उसको जेल में छुड़ाने के लिए चक्कर काटेगी, वो जेल जाएगी, कहीं वकीलों के पास जाएगी, कहीं बाहर निकलेगी, तो उसके उसके लिए तो और उसका उत्पीड़न ज़्यादा होगा ना, उसका और दमन होगा ना, उसके पास पैसा होगा ना, उसके पास कोई रास्ता होगा। तो मैं तो ये समझ रही हूँ कि औरतों का और ज़्यादा हनन होने वाला है, औरत को और नुकसान होने वाला है, औरत जो है हर तरीके से इस कानून के तहत पिसेगी।
औरतें इस कानून के तहत हर तरीके से पिसेंगी, दमन बढ़ेगा और कहीं ना कहीं महिला आंदोलन ने जो महिलाओं की आज़ादी के लिए, महिलाओं के अधिकारों के लिए जो दो कदम आगे लिए थे, इस तरह के कानूनों से शायद तीन कदम पीछे जाना पड़े। रेहाना जी, बहुत बहुत शुक्रिया CCA के साथ जुड़ने के लिए। हमारे दर्शक भी हमारे साथ जुड़े रहें। आने वाले दिनों में UPSSF के बारे में और भी बातचीत आपके साथ साझा करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।